हेलो दोस्तो तो स्वाकत है आफका फिर से इस चैनल पर तो दहरमशाला में चला हुआ है टेस्ट मैच इंडिया वर्चिस इंगलेंड का और मेरे सब दो स्टेटस डाल रहे थे ठीक है मुझसे भी नहीं रहा गया और मैं निकल पड़ा धरमशाला की और मैच देखने रास्ता पूरा खराब है और हम लेट के हो चुके हैं धरमशाला मैच देखने के लिए तो ये रास्ता भी बन रहा है धरमशाला कांगरा वाला तो ये है शिबला कंगरा वाले जिसका काम बहुत जोड़ो सोरो से चला हुआ है और इसिके कारण हम धरमशाला पहुंचने में लेट होने वाले और आप आगे देख सकते हैं सिर्फ वन बे रोड बचा है और बाकी जो काम है वो भी चला हुआ है लेकिन कंस्ट्रक्ट होने के बाद यह रोड काफी अच्छा हो जाएगा और धर्मशाला पहुंचने में बिल्कुल भी बक्त नहीं लगेगा हमीरपूर से तो अभी टाइम हुआ है सवावारा और हम पहुंच चुके हैं धर्मशाला और यह है पुलिस ग्राउंड जहां पर आप गाड़ी पार्क कर सकते हैं और देन आप मैस देखने जा सकते हैं तो सबी की आड़ियां यहां पर पार्क है और सामने आप यह खूबसूरत पहार तो हमने लिए यहां पर जर्शी मैंने लिए विराट की और हम हो गए तायार मैच देखने के लिए देखने के एक्साइटमेंट इतनी थी कि हम बिना कुछ खाए ग्राउंड के अंदर जल्दी से जल्दी पहुंचना चाहते थे यह हमारी तीन टिकेट्स इंडिया वर्शी इंग लैंड मैच की जिसके जरी हम ग्राउंड के अंदर जाएंगे और हम अभी खड़े हैं गेट तरही वाला गेट है वो गेट है गेट नमबर फाइब गेट नमबर वन जो हो में गेट है इस स्टेडियम का ख्राइब गेट बिफ गाईब पार बार जार जोवाल नमबर नमबर च्छ गाहते हैं थी कि हमने इंडी का फ्लैग अपने मूँ पर बुनवा लिया जिसके लगे पचास रूपए तो हम अभी पहुंच चुके हैं गेट नमबर फाइब के पास और इसी गेट के साथ हमारी एंडर एंट्री होने वाली है चेकिंग के बाद हम ग्राउंड के अंदर चले जाएंगे फाइनली सारी चेकिंग होने के बाद हम जा रहे हैं स्टेडियूम के अंदर इंडिया को चियर करने स्टेडियूम के अंदर पहुंच कर किलाड़ी को इतना पास देकर दिल के अंदर जो खुशी थी वो जो खुशी महसूस हो रही थी वो खुशी अलग ही थी और ये इतना खूबसूरत स्टेडियम है सामने आप बरफ के ये खूबसूरत पहाड देख सकते हैं दोलादार रेंजिस और सामने ये इंडिया के खिलाडी तो इंग्लैंड का स्कोर अभी 110 पे 5 है और जो रूट और बेंस्टॉक्स केल रहे हैं और मुझे लगता है कि आज इंग्लैंड आट हो जाएगी और मुझे नहीं लगता कि आज इंग्लैंड जो लीड ले पाईगी और हमें कुछ रंस देवाईगी धर्मशाला हमें खेलने के लिए और खौपस हो कि हम आज ही जब दी जीच जाएंगे तीसरे दिन का ये टेस्ट मैच और हम अभी फुल इंजॉय कर रहे हैं हाँ पर तैस लग रहा है वी शुद्ट बहुत अच्छा लग रहा वाज लोगों को नहीं पता ब्रेक में क्या होता है तो ये ब्रेक में देखिए जश्टर या भी बिकेटियरी है दोँ हा मैं historic जावा नंसाए इक संब कही कि चिटेगा INDIA जीतेगा मैं एक मैं एक oder एक चेता J जे बने आज वेडिए आज वेडिए आज वेडिए जसको जो प्रा आज वेडिए वोई जड़े जा इंगलेंड के जो रूट अभी बैटिंग कर रहे हैं और मुझे नहीं लगता कि इंडिया को कुछ रूंस मिलेंगे यहाँ पर चेज करने के लिए मुझे लगता है कि इंगलेंड आज जल्द ही और आप यह स्टेडियूम दिस्क रहे हैं सामने यह खूबसरत बर्फ के पहार एक में अच्छे लग रहे हैं यहां से देख रहे हैं और सच में मैं बहुत खुश हूँ यहां आकर मज़ा गया मतलब बैट लगा यार बैट लगा बले तेडिसाथ राट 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 रमट आपिए नुट आउट नुट आउट नुट हूट इंग्ट वेस्टो जोके हैं कि अभी इंग्लेंड को चाहिए 120 रण 120 पीछे है उसके बाद उनना इंडिया को लेड डेली है तेकिन अभी चार विट्टे बचे हैं उनकी 139 पे 6 आउट हो चुके हैं सामने आपको स्क्रीन को दिखाऊं तो 139 पे 6 इंग्लेंड आउट हो चुकी है और मुझे इंडिया की इंडिया को चीतने के लिए और अभी टीब्रेक होने वाभी टाइम में अब्रेक को लगता कि टीब्रेक से पहले-पहले इंग्लेंड जो अब आलट हो जाएगी तो अभी हम लास्ट विगेट का वेटे रहे हैं कि मैं तो रिकॉड करने के चक्कर में हूँ इसको रिकॉड और इंडिया यह सीरीज जीट जाएगी और अभी यहां पर वो ट्रॉफी भी आई और ट्रॉफी उठाएंगे वो सब कुछ दिखांगा आप ओ यार जश्ट इंडिया नीड वन विगेट 193 पे नाइन आउट है दर्मशाला का यह खुब सुरत स्टेडियम 55 रंज अभी इंग्लेंड टीम पीछे है लेकिन विगेट सिर्फ एक बची है तो जो इंग्लेंड है वो 195 पर आलग हो चुकी है और इंडिया न यह सीरीज चार एक से जीत ली है और अभी मैं ट्रॉफी सेलिबरेशन भी आपको दिखाऊंगा अभी जो इवेंट चला हुआ है वो चला हुआ है man of the match and man of the series देन रोही शर्मा ट्रॉफी उठाएंगे और यह पल मुझे देखने को मिलेंगे मैं सच में इतना खुश हूँ कि मुझे ट्रॉफी जो मैं अपने आंकों से देखूंगा रोही शर्मा और इंटीम इंडिया अ कि मेरे सामने है यह स्वी जस्वाल और इनको मिला है man of the tournament जिनने सबसे ज्यादा रन्स बनाए है इस सीरिज में यह स्वी जस्वाल तो अभी जेशा न दी है ट्रॉफी रोही शर्मा के हाथों में और अभी हो रही है फोटर शूट दैन यह टीम इंडिया के पास हाई ट्रॉफी और रोही शर्मा ट्रॉफी लेकर चाह रहे हैं टीम इंडिया के पास एक और टेस्ट ट्राफी जो की टीम इंडियन जीती है चार एक से अब होगा फोटर शूट तो मेरे इस ब्लॉग में इतना ही था अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दियेगा लाइक कोमेंट शेयर भी जरूर कर दियेजएगा अगर आपको अच्छा लगा और हम अभी जा रहे हैं कांगला टानल क्रोस करके अपने घर वापिस जो की हमीरपूर में है तो मिलते हैं जल्दी आपके साथ अगले व्लॉग में तब तो के लिए ख्याल रखिए जय हिंद जय भारत